नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक, आपके साथ हूं मैं नेहा बात। हम शुरुआत करेंगे आज तक के बड़े खुलासे के साथ। दरअसल ayodhya में ram mandir निर्माण पर सहमति की श्री श्री रविशंकर की कोशिशों के बीच आज निर्मोही अखाड़ा के महंत दिनेन्द्र दास ने बड़ा दावा किया, जिस पर श्री श्री ने चुप्पी साध ली, कुछ भी बोलने से उनका इनकार और उन्होंने कहा कि मैं बाद में इस बारे में बात करूंगा। दरअसल वो नृत्य गोपाल दास से मिलने जा रहे थे, उससे पहले ही उनसे ये सवाल किया गया कि जो दिनेन्द्र दास कह रहे हैं उस पर उनकी क्या प्रतिक्रिया है। उन्होंने कुछ भी बोलने से साफ तौर पर इनकार किया और उन्होंने कहा कि मैं आगे इस बारे में बातचीत करूंगा। हालांकि इस खुलासे के बाद जो तमाम कोशिशें श्री श्री रविशंकर की तरफ से की जा रही हैं उसे एक तगड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि महंत दिनेश दास का दावा है कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को दिए जा सकते हैं 20 करोड़ रुपए तक। ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट लगातार हम आज तक पर दिखा रहे हैं। क्या कुछ कहा दिनेन्द्र दास ने और श्री श्री रविशंकर ने, ये सुनिए।
मैं बाद में बात करूँ, बाद में बात करें, बाद में बात करें, बात करूँ।
तो ayodhya में ram mandir निर्माण पर सहमति की श्री श्री रविशंकर की कोशिशों के बीच आज निर्मोही अखाड़ा के महंत दिनेन्द्र दास ने बड़ा दावा किया। दरअसल आज तक से खास बातचीत में महंत दिनेन्द्र दास ने दावा किया कि सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को दिए जा सकते हैं 20 करोड़ रुपए। देखिए हमारी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
श्री श्री के मिशन मंदिर पर सबसे बड़ा आरोप, पक्षकार निर्मोही अखाड़े के महंत दिनेन्द्र दास का दावा, सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को रुपयों का ऑफर।
1 करोड़, 2 करोड़, 10 करोड़, 20 करोड़, जैसे उनकी खुशी से मंदिर बन जाए।
सुन्नी वक्फ बोर्ड को 20 करोड़ तक का ऑफर का दावा।
मतलब जो खर्चा है लिख रहे हैं क्या?
नहीं नहीं नहीं,
ये चाहिए। मैं वो बताए कि हाँ, निर्मोही अखाड़ा के लिए देने के लिए तैयार है।
निर्मोही अखाड़ा के महंत दिनेन्द्र दास के इस दावे ने ayodhya में ram mandir निर्माण के लिए श्री श्री रविशंकर की सबसे बड़ी कोशिश को सबसे तगड़ा झटका दिया है। श्री श्री रविशंकर इस समय सभी पक्षों से बातचीत कर सहमति का रास्ता निकालने के लिए ayodhya में है, लेकिन निर्मोही अखाड़ा के महंत दिनेन्द्र दास ने श्री श्री रविशंकर के पक्षकारों से बातचीत के पहले ही फोड़ दिया करोड़ों के ऑफर वाला बम।
तैयार थोड़ा प्रधानमंत्री से बात करे और वो उनके जो मस्जिद वाला मामला उनका है उसका 1 करोड़ की बात करे, 1 करोड़ के लिए बात।
मस्जिद वाला क्या महाराज?
नहीं तो हम कहे कि पहले तो उनकी बात पूछना पड़ेगा, कितना चाहिए, 1 करोड़, 2 करोड़, 10 करोड़, 20 करोड़, जैसे उनकी खुशी से मंदिर बन जाए।
निर्मोही अखाड़ा के महंत दिनेंद्र दास का दावा है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट से विवादित जमीन पर 1/3 हक पाने वाले हैं श्री श्री रविशंकर। महंत दिनेंद्र दास का दावा है कि मुस्लिम पक्षकार मुकदमे के खर्च के नाम पर पहले भी ऐसा इशारा दे चुके हैं।
हाजी मामू से बातचीत हुआ था कि हमारा जो मुकदमे के लिए जो खर्चा है, मस्जिद के लिए नहीं, मुकदमे के लिए जो खर्चा है, लिख रहे हैं क्या ये चाहिए।
नहीं नहीं नहीं,
मैं वो बताया कि हाँ निर्मोही अखाड़े के लिए देने के लिए तैयार है,
हालांकि इस बारे में ना ही श्री श्री रविशंकर की ओर से अभी कुछ कहा गया है, ना ही मुस्लिम पक्षकारों की ओर से। लेकिन निर्मोही अखाड़े के महंत दिनेंद्र दास का कहना है कि श्री श्री रविशंकर सभी से इस बारे में बात करेंगे।
किसी से बात हुई?
वो आ रहे हैं, वो सबसे बात करेंगे।
अच्छा।
निर्मोही अखाड़े से बात करेंगे, सुन्नी सेंट्रल बोर्ड वहाँ भी बात करें, और यहाँ ayodhya में जो और लोग हैं उन लोगों से भी बात करेंगे। तो सुलह समझौता का पूरा प्रयास करेंगे।
निर्मोही अखाड़ा भी मंदिर मस्जिद विवाद में मुख्य पक्षकार है। खुद को विवादित स्थल का संरक्षक बताने वाले निर्मोही अखाड़े को इलाहाबाद हाई कोर्ट से 1/3 जमीन पर मालिकाना हक मिला है। हालांकि पूरा मामला अभी सुप्रीम कोर्ट में है, जहां निर्मोही अखाड़ा भी पक्षकार की हैसियत से मौजूद है। अभी निर्मोही अखाड़ा के महंत दिनेंद्र दास के दावे की कोई तस्दीक नहीं हुई है।
तैयार है, थोड़ा प्रधानमंत्री से बात करें और वो उनके जो मस्जिद वाला मामला उनका है उसका 1 करोड़ की बात करे, 1 करोड़ के लिए बात।
मस्जिद वाला क्या महाराज?
नहीं तो हम कहे कि पहले तो उनकी बात पूछना पड़ेगा, कितना चाहिए, 1 करोड़, 2 करोड़, 10 करोड़, 20 करोड़, जैसे उनकी खुशी से मंदिर बन जाए।
लेकिन आपसी रजामंदी की इस बड़ी कोशिश के बीच महंत दिनेंद्र के करोड़ों के ऑफर का दावा पूरी मुहिम पर सवाल खड़े करता है। ayodhya से बनवीर सिंह के साथ आज तक ब्यूरो।
सुन्नी वक्फ बोर्ड जिनको पैसे के ऑफर की बात दिनेंद्र दास कर रहे हैं, उनके सदस्य हैं हाजी महबूब जी। इन पर खुलासे के बाद आज तक संवाददाता पद्मजा जोशी ने इनसे खास बातचीत की।
अभी हमारे पास कैमरे पे एक ऐसा सामने निकल करके आया है कि निर्मोही अखाड़े के जो मुख्य महंत हैं वो कह रहे हैं कि 1 से 20 करोड़ रुपए की बात हो रही है सुन्नी वक्फ बोर्ड से कि वो छोड़ दें जमीन और दूसरी जगह विद्याकुंड के पास जमीन ले लें, और 20 करोड़ की पेशकश हुई है।
मैं महंत को क्या कहूँ, वो बेवकूफ़ हैं। उनसे ज़्यादा बेवकूफ़ अभी कल के अभी महंती उनको मिली है। ऐसी बातें उनको करनी नहीं चाहिए। मुसलमान कहीं किसी से बिकता नहीं है और न मस्जिद के मसले में कोई कभी किसी को ख़रीद सकता है। जो मस्जिद की जगह वो ता क़यामत मस्जिद की जगह रहेगी, इससे मैं सौदा नहीं करूँगा। हाँ, अगर मुझसे कोई बात करेगा तो मैं उसका जवाब दूंगा, लेकिन वो निर्मोही अखाड़ा की क्या हैसियत है कि वो अपनी वो ज़मीन देंगे उनसे? उनके पास जितनी ज़मीन है उससे 1000 गुना ज़मीन हाजी महबूब की ayodhya में पड़ी हुई है। उनके पास तो शायद एक टुकड़ा है, हाजी महबूब के हज़ारों टुकड़े हैं, तो वो ऐसी बातें करेंगे। मैं मेन पार्टी हूँ, मेरे फादर वो 1949 से मेरे फादर ही ने बुनियाद रखी, मेरे फादर ही मुकदमा लड़ते रहे।
और ज्यादा जानकारी के साथ इस वक्त हमारे संवाददाता शिवेंद्र श्रीवास्तव हमारे साथ जुड़ गए हैं। शिवेंद्र, हाजी महबूब जो कि सदस्य हैं सुन्नी वक्फ बोर्ड के, वो साफ तौर पर कह रहे हैं कि ये सभी बातें दरअसल दिनेंद्र दास जो कह रहे हैं वो सरासर झूठ है, क्योंकि सुन्नी वक्फ बोर्ड को ना तो जमीन की जरूरत है ना तो पैसे की जरूरत है, वो बातचीत के लिए बिल्कुल तैयार है।
जी बिल्कुल, देखिए नेहा, ये साफ तौर पर हाजी महबूब का ये बयान ये बहुत वाजिब बनता है, इसलिए क्योंकि उनके ऊपर सीधे आरोप लग रहे हैं कि वो पैसे लेकर के डील करने वाले थे, उनका सुन्नी वक्फ बोर्ड डील करने वाला था, तो उनका डिनाई करना बनता है। लेकिन आप अगर सीक्वेंस ऑफ इवेंट पे देखें, जो शुरुआत से चर्चा हो रही है कि किस तरह का फैसला इसमें निकलने की उम्मीद है, उसमें आप कुछ दिनों से जो चर्चा हो रही थी कि किस तरह का समझौता हो सकता है, किस तरह का रास्ता निकल सकता है, उसमें साफ तौर पर इशारा इस ओर हो रहा था कि जो इसमें सुन्नी वक्फ बोर्ड की ज़मीन है उसकी जगह उसको कहीं और दूसरी जगह दे करके उस पर मस्जिद बनाने का काम किया जाए, ram mandir उसी विवादित जगह पर बने, और इसके लिए श्री श्री रविशंकर बातचीत कर रहे थे। तो ऐसे में दिनेंद्र दास का ये आरोप कहीं ना कहीं थोड़ा सत्य मालूम होता है कि कहीं इस बारे में बात हो रही थी, जरूर हुई होगी, उसी के चलते उन्होंने कहा। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि दिनेंद्र दास इसके मुख्य जो पैरोकार हैं अखाड़े के, उनकी तरफ से रहनुमाई कर रहे हैं और उनकी मुलाकात 11 नवंबर को बेंगलोर में हुई है रविशंकर की, तो ऐसे में उनकी बातों पर शक करना वाजिब नहीं लगता। जाहिर सी बात है कहीं ना कहीं इसमें सच्चाई होगी। अब ये बात कितनी मैच्योर हो पाई थी, क्या इस बात को रविशंकर आगे बात कर रहे थे, हुई थी बात, या आज बात होनी थी, उस बातचीत में क्या हल निकलना था, ये अलग बात है। लेकिन जिस तरह के आरोप है वो बहुत गंभीर है।
अगर श्री श्री रविशंकर जैसे स्ट्रेचर वाला आदमी इस तरह की बात या कोई शुरुआत भी करता है तो काफ़ी बड़ा सवाल उठता है, क्योंकि कई बार कई मुद्दों पर, कई बड़े मसलों पर वो बीच में पैरोकार और सलाहकार की भूमिका निभा चुके हैं भारत सरकार के लिए भी। और ऐसे में इतने बड़े मुद्दे पर जो कि सालों साल से चला आ रहा है, उसमें उन पर यह आरोप लगना कि वो पैसे की पेशकश कर रहे थे, वो बहुत गंभीर प्रश्न उठाता है और कहीं ना कहीं उनकी छवि को भी दाग लगाता है। हमने उनसे बात करने की कोशिश की, कई बार उनसे कोशिश की, कहा कि आप बताएं, दो लाइन में ही बता दें कि जिस तरह का आरोप है वो उस पर आपका क्या कहना है। उन्होंने बिल्कुल साफ तौर पर कह दिया कि वो बाद में बात करेंगे, जबकि वो इतना बड़ा आरोप और ऐसे दिन जिस दिन वो इन सब मुद्दे पर बातचीत कर रहे हैं, अयोध्या में मौजूद हैं, तमाम पैरोकारों पक्षकारों से मिलेंगे, उन पर समझौते और हल की बात करेंगे, ऐसे में उनका जवाब सीधे सीधे न देना सवाल उठाता है कि आखिरकार उनको दो लाइन ये कहने में क्या जाता था कि आरोप झूठे हैं या फिर उस पर बात जो कर रहे हैं दिनेंद्र दास की बात को डिनाई करते, लेकिन उन्होंने डिनाई करने के बजाय इस पर बात करने की बाद में बात कही। हमारे सूत्रों के मुताबिक जैसे ही ये खबर आज तक पर दिखाई गई, उसके बाद कोशिशें इस बात की हुई कि आखिरकार किन परिस्थितियों में सब बात कही गई।
आपको रोकना चाहेंगे इस बीच अपने दर्शकों को एक बार सुनवा देते हैं कि निर्मोही अखाड़ा आज तक के खुलासे पर कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि मर्यादा पुरुषोत्तम राम के नाम पर रुपए पैसे की बात ठीक नहीं है।
और
उनसे बात की आज तक संवाददाता कुमार विक्रांत ने।
यानी जो मनुष्य में सबसे ज्यादा उत्तम है वो राम है। मुझे नहीं लगता कि उनको लेकर किसी व्यक्ति विशेष या समूह को रुपया पैसा में खरीद फरोख्त की आवश्यकता है। उन सब लोगों को जो किसी वजह से रास्ता भटक गए हैं, हम बड़ी विनम्रता से ये कहेंगे, अपने मन के पाट खोल लीजिए, राम वहां मिल जाएंगे। रुपया पैसों से राम कभी नहीं मिल सकते।
वक्त एक छोटे से ब्रेक का हो चला है। ब्रेक के उस पार भी आज तक पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। देखते रहिए आज तक।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।